Soumya Sarkar ने तोड़ा सचिन का रिकॉर्ड पर टीम को नहीं दिला पाए जीत। बांग्लादेश ने सलामी बल्लेबाज Soumya Sarkar की एक सौ उनहत्तर रन की पारी से पहले बल्लेबाजी का न्योता मिलने पर उनचास दशमलव पाँच ओवर में दो सौ इक्यानवे रन बनाए। न्यूजीलैंड ने छियालीस दशमलव दो ओवर में तीन विकेट पर दो सौ छियानवे रन बनाकर जीत दर्ज की। हेनरी निकोल्स पचानवे और Will young नवासी शतक लगाने से चूक गए, लेकिन दोनों के बीच दूसरे विकेट के लिए 128 रन की साझेदारी से न्यूजीलैंड ने दूसरे वनडे मैच में बांग्लादेश को सात विकेट से हराकर तीन मैचों की सीरीज में दो से शून्य की अजेय बढ़त ली। बांग्लादेश ने सलामी बल्लेबाज Soumya Sarkar की एक सौ उनहत्तर रन की पारी से पहले बल्लेबाजी का न्योता मिलने पर उनचास दशमलव पाँच ओवर में दो सौ इक्यानवे रन बनाए। न्यूजीलैंड ने छियालीस दशमलव दो ओवर में तीन विकेट पर दो सौ छियानवे रन बनाकर जीत दर्ज की। सीरीज के शुरुआती मैच में 105 रन बनाने वाले यंग ने मंगलवार को रचिन रविंद्र 33 गेंद में 45 रन के साथ पहले विकेट के लिए छिहत्तर रन की साझेदारी कर टीम को ठोस शुरुआत दिलाई। उन्होंने चौरानवे गेंद की पारी में आठ चौके और दो छक्के लगाए। निकोल सीरीज के पहले मैच में खाता खोलने में नाकाम रहे थे। उन्होंने निन्यानवे गेंद की पारी में आठ चौका और एक छक्का लगाया। इन दोनों के आउट होने के बाद कप्तान टॉम लाथम चौंतीस और टॉम ब्लंडेल 24 ने 22 गेंद शेष रहते न्यूजीलैंड को सात विकेट की आसान जीत दिला दी। इससे पहले सरकार ने एक सौ इक्यावन गेंद में एक सौ उनहत्तर रन की पारी खेल टीम को बड़ा स्कोर खड़ा करने में मदद की। वह लिटन दास एक सौ चौहत्तर रन के बाद इस प्रारूप में बांग्लादेश के लिए एक पारी में दूसरे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। पारी का आगाज करने वाले इस बल्लेबाज ने 22 चौके और दो छक्के लगाए। इस दौरान उन्होंने sachintendulkar का 15 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ा और न्यूजीलैंड में वनडे मैच में सबसे बड़ी पारी खेलने वाले एशियाई बल्लेबाज बन गए। इससे पहले सचिन ने 2009 में नाबाद एक सौ तिरसठ रन बनाए थे। वह उनचासवें ओवर में आउट हुए। उनके अलावा विकेटकीपर मुशफिकुर रहीम सत्तावन गेंद में 45 रन ही न्यूजीलैंड के गेंदबाजों के खिलाफ बड़ा स्कोर बना सके। न्यूजीलैंड के लिए जैकब डफी और विलियम ओराउरके ने तीन तीन विकेट लिए।